बहिया देखना एटल से एक मेसेज आया है मोबाइल नमबर को आधार से जोडने के लिए जी बिल्कुल भारत सरकार के आदेश आनुसार हर ग्राहक को अपना मोबाइल नमबर आधार से जोडना जरूरी है लाहिये मैं आपका नमबर जोड देता हूँ और साथ ही आपका मुफ्त एटल पेमेंट्स बैंक खाता भी खोल दूँगा सब कुछ मात्र दो मिनिट में हो जाएगा ये कर दिया मैंने अपना लॉग इन आपका मोबाइल नमबर है 9810012345 आपके मोबाइल पर OTP आया होगा कृपिया उसे बताए ये डाला मैंने आपका आधार नमबर 123456789012 और अब आप यहां अंगूठा लगा कर अपनी सहमती दे ये आ गई आपकी जानकारी क्या ये सही है? हाँ, बिल्कुल सही है इसके बाद ग्राहक से पूछकर इमेल आईडी, पैन कार्ड, व्यवसाय और वार्शिकाय भरें अच्छा, आप अपने खाते में जमा पैसों का नॉमिनी किसे बनाना चाहते हैं? मेरे बेटे रमेश को तो बताइए, कितने पैसों से खाता खोलना चाहेंगे? वैसे तो खाता मुफ्त में खुलेगा लेकिन पहली बार जमा हर रुपए पर एक मिनट की मुफ्त कॉलिंग कुल जमा पैसों पर सबसे ज्यादा सबा साथ प्रतिशत ब्याज और साथी एक लाख रुपए का दुरगटना बीमा भी मिलेगा वो भी बिलकुल मुफ्त ठीक है दो सो जमा कर दो अब एक बार फिर से अपनी सहमती दें और अब मैं डालूंगा अपना M-PIN और ये जोड़ गया आपका आधार और खुल गया आपका खाता बधाई हो अपना मोबाइल चेक करें उसमें भी जमा पैसों की रिपोर्ट वाला SMS आया होगा अरे वा इतना असान Special Case 1 अगर किसी ग्राहक का मोबाइल नंबर पहले ही आधार से जुड़ा हुआ होगा तो उसका मोबाइल नंबर डालने पर ये मेसेज आएगा और उसके मोबाइल पर OTP भी नहीं आएगा ऐसे ग्राहक का खाता खोलने के लिए Home पर क्लिक कर Main Menu में जाए Special Case 2 खाता खोलते समय अगर ग्राहक पैसे नहीं जमा करना चाहता तो अन्य का विकल्प चुनकर शून्य भर दे